क्या कम मिट्टी में या फिर बिना मिट्टी के हम प्लांट्स लगा सकते हैं? तो प्लांट्स तो बहुत सारे मैंने नहीं लगाए हैं, पर हाँ सब्जियाँ लगाई हैं। सब्जियाँ हम बहुत अच्छे से ग्रो कर सकते हैं कम मिट्टी में या फिर बिना मिट्टी के भी। तो वही मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ इस वीडियो में। मैंने बहुत सारी वीडियो ऐसी शेयर करी हैं जिसमें हम कम मिट्टी में यानी कि बहुत थोड़ी सी ही मिट्टी में बहुत सारे वेजिटेबल्स ग्रो कर सकते हैं और उनमें हार्वेस्टिंग भी बहुत अच्छी होती है, जो कि मैंने हर बार शेयर करा है। तो कुछ लोगों का कमेंट आया था कि अगर हम इस तरीके से वेजिटेबल्स ग्रो करते हैं तो कई बार फंगस लग जाता है। तो उसका भी एक सॉल्यूशन मैं यहाँ पे देने वाली हूँ कि अगर आप इस तरीके से वेजिटेबल्स ग्रो करेंगे तो फंगस बिल्कुल नहीं लगेगा और बहुत अच्छे से ग्रो होंगी और हार्वेस्टिंग भी आपको अच्छे से मिलती रहेगी। साथ में ये जो इस तरीके से आप वेजिटेबल्स लगाएंगे आपको फ्री में कंपोस्ट तैयार होकर के मिलेगी। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये एक मैं अपना ग्रो बैग खाली करने वाली हूँ। यहाँ पे मैंने कुछ वेजिटेबल्स लगाई थी बहुत पहले। तो देखिए नीचे आप देख सकते हैं जो आपको ये ब्लैक ब्लैक नजर आ रहा है, यहाँ पे मैंने किचन वेस्ट डाला था। तो किचन वेस्ट जो कि अब कंपोस्ट बन चुकी है। तो देखिए ऊपर से प्लांट लगा हुआ था और नीचे से फ्री में हमें इस तरीके से कंपोस्ट बन के तैयार हो गई है। कोई अलग जगह हमें मतलब अलग जगह से या फिर अलग से हमें कंपोस्ट तैयार नहीं करनी पड़ती और इस तरीके से हमारे एक साथ काफ़ी सारे फ़ायदे हो जाते हैं। इस तरीके से आप वेजिटेबल्स लगाएंगे तो उसके काफ़ी सारे बेनिफिट्स हैं जो कि मैं अभी इस वीडियो में आपको शेयर करने वाली हूँ। तो देखिए मुझे फ्री में कितना सारा यहाँ पे कंपोस्ट बन के भी तैयार हो गया है। इस कंपोस्ट का हम वेजिटेबल ग्रो करने में यूज़ कर सकते हैं और प्लांट में भी डाल सकते हैं। तो आपको ये करना है, ये कंपोस्ट निकाल लें और इसको धूप में दो तीन दिन सुखा दें, फिर उसके बाद आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि कैसे हम कम मिट्टी में या फिर बिना मिट्टी के वेजिटेबल्स ग्रो कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं अपनी वेजिटेबल्स ग्रो करने के लिए एक ग्रो बैग ले रही हूँ। आप बोरी ले लें या जिसमें भी आपको वेजिटेबल ग्रो करनी है। तो नीचे मैंने हल्की हल्की सी मिट्टी डाली है। अगर आपके पास मिट्टी नहीं है आप कार्डबोर्ड या कागज़ के टुकड़े भी डाल सकते हैं। और इस तरीके से देखिए यहाँ पे मैंने ये लीव्स ली हैं। लीव्स के अंदर बहुत सारे लीव्स हैं, मतलब जो भी आपके किचन वेस्ट में निकली वो आप सारी लीव्स ले सकते हैं। बस आपको पका हुआ खाना वगैरह नहीं डालना है इसमें। और आपको जैसे कि साउंड से पता चल रहा है कि यहाँ पे लीव्स को मैंने लेने के बाद सुखा दिया है धूप में कम से कम दो से तीन दिन, जैसे कि आपको साउंड से पता चल रहा होगा। तो इस तरीके से अगर आपको फंगस का डर है कि कई बार होता है लोगों को थोड़ा बहुत अगर वो पानी का ध्यान नहीं रख पाए, वैसे तो फंगस नॉर्मली नहीं लगता अगर हम पानी कंट्रोल में डालें। अगर पानी बहुत ज़्यादा डालते हैं तब जाके फंगस लगने के चांसेस होते हैं। और अगर आपको फंगस लगने के चांस से बिल्कुल बचना है तो आप ये करें कि जो भी आपकी वेस्ट है यानी कि लीव्स वगैरह जो भी हैं, आप इनको धूप में एक दो दिन सुखा दें तो आपके फंगस लगने का डर ख़त्म हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैं रोज़ जब भी मेरे पास टाइम मिलता है और जब भी नीचे वेजिटेबल वगैरह की लीव्स रखी रहती हैं तो मैं इनको ला करके इस तरीके से एक बड़ा सा पॉट है उसके ऊपर फैला देती हूँ और ये अपनी सूखती रहती हैं इस तरीके से और मैं इनको अपने काम में लेती रहती हूँ। तो इस तरीके से आप ला करके इनको सुखा दें। आप चाहें तो एक दिन भी सुखा सकते हैं और इस टाइम तो इतनी तेज़ धूप है कि ये इनको आप अगर आठ दस घंटे भी सुखाएंगे तो भी ये इनमें फंगस नहीं लगेगा।
उसके बाद देखिए जो सेकंड आप यूज़ कर सकते हैं, ये देखिए नारियल के छिलके हैं। तो इन नारियल के छिलकों को भी मैंने धूप में हल्का सा सुखा लिया है, मतलब पाँच छः घंटे धूप में रख दिया था। आप चाहें इनके पतले पतले से टुकड़े कर लें। देखिए यहाँ पे नारियल के छिलके के काफ़ी सारे फ़ायदे होने वाले हैं। देखिए आपको प्लांट को ठंडक भी मिलेगी और साथ ही में मॉइस्चर मिलता रहेगा आपके जो प्लांट की रूट्स हैं उनको। तो अगर आपके पास नारियल के छिलके वगैरह हैं तो आप उनका यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही में वो जो कच्चा नारियल आता है जिसका हम पीते हैं, उसका भी आप उसको धूप में सुखा करके जो हमारा हरा वाला नारियल होता है उसके कवर का भी आप इस तरीके से यूज कर सकते हैं ग्रो बैग वगैरह को फिल करने में। और देखिए इसका कितना कम वेट है, आपको मैं एक हाथ से उठा के दिखा रही हूँ। इसका वेट इस टाइम एक किलो से भी कम है और लगभग देखिए फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा हमारा ये ग्रो बैग बढ़ चुका है। तो इस तरीके से वेस्ट का यूज़ करने के काफ़ी सारे बेनिफिट्स होते हैं जो कि आगे मैं आपको अभी बताने वाली हूँ। तो चलिए देख लेते हैं कि आप कौन कौन से छिलके इसमें डाल सकते हैं। छिलके आप सभी डाल सकते हैं, जिसमें हमारे नींबू के छिलके हो गए, मटर के छिलके हो गए, धनिया वगैरह जो भी आपके घर से वेस्ट निकलता है सबको आपको सुखा के डाल देना है। उसके साथ ही इस टाइम हम तरबूज वगैरह, आम वगैरह बहुत ज़्यादा खाएंगे क्योंकि गर्मियाँ हैं तो नॉर्मली सभी के घर पे आते रहते हैं। तो आप यहाँ पे फ्रूट्स के जो छिलके हैं उनको भी डाल सकते हैं, बट आपको फ्रूट्स के छिलके कम से कम दो से तीन दिन सुखाने हैं धूप में, उसके बाद ही आपको यहाँ पे जो हमारे फल के छिलके हैं वो डालने हैं। उसके बाद देखिए जो हम नेक्स्ट डाल सकते हैं, आपके घर के आसपास कोई बड़ा प्लांट हो, उसकी पत्तियां गिरी हों तो आप उन पत्तियों का यूज़ कर सकते हैं। और ये मेरे टेरेस पे हर वीक में पत्तियां निकलती रहती हैं तो उनको इस तरीके से मैं पॉट में इकट्ठा करती रहती हूँ। सेम इन पत्तियों को मैंने सुखा दिया है ताकि फंगस वगैरह के कोई चांस ना रहे। तो सुखाने के बाद यहाँ पे मैंने इस तरीके से पॉट में रख दिया था और देखिए अब मैंने इसको डाल दिया है। तो आप देख सकते हैं कि लगभग हमारा सेवेंटी परसेंट इस तरीके से ग्रो बैग फिल हो चुका है और अब अभी हमने कुछ भी यूज़ नहीं करा है। और देख सकते हैं आप कितना हल्का है, मुश्किल से इसका डेढ़ दो किलो के आसपास वजन होगा। अब हम देख लेते हैं कि इसके बेनिफिट्स क्या क्या हैं, कि इस तरीके से हम जो वेजिटेबल्स ग्रो करेंगे उसके काफ़ी सारे बेनिफिट्स आपको मिलेंगे आपके प्लांट को। फर्स्ट, बहुत कम सॉइल में आपका काम चल जाएगा और आपको अपने प्लांट के लिए बहुत ज़्यादा सॉइल अरेंज नहीं करनी पड़ेगी। सेकंड, आपको बार बार खाद डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक बार अगर आप अपनी जब प्लांट लगाते टाइम जो हल्की सी मिट्टी बनाएं उसमें अगर आप वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद डाल देते हैं तो आपको पाँच छः महीने तक लगभग खाद डालने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इस तरीके से आपका प्लांट बढ़ता रहेगा और उसमें अच्छी फ्रूटिंग भी होती रहेगी। और इस तरीके से प्लांट लगाने का जो तीसरा बेनिफिट है वो ये है कि जो हमने ग्रो बैग तैयार करा है वो बहुत हल्का होगा वेट में, और इस तरीके से जो हमारे छत वगैरह हैं उन पे वेट नहीं पड़ेगा और हम ढेरों प्लांट ग्रो कर सकते हैं जब अगर हमारे छत पे कम बाहर रहेगा। तो इस तरीके से देखिए अब मैं हल्की हल्की सी मिट्टी भर दे रही हूँ। अगर अब आपके पास मिट्टी नहीं है तो आप मिट्टी की जगह काफ़ी सारे ऑप्शंस ट्राई कर सकते हैं। जैसे कि कई बार हम कंस्ट्रक्शन वगैरह घर में करवाते हैं या कुछ भी काम करवाते हैं, सैंड वगैरह बच जाता है। अगर आपके पास सैंड वगैरह रखा हो तो आप सैंड में सैंड का यूज़ कर सकते हैं, यानी कि सैंड में भी वेजिटेबल्स बहुत अच्छी ग्रो हो जाती हैं। बस आपको ये करना है, थोड़ा सा उसमें कंपोस्ट मिला देना है। तो मेरे पास मिट्टी जैसे कि है तो हल्का सा मैं मिट्टी डाल दे रही हूँ। और अगर आपके पास सैंड भी नहीं है तो आप उसकी जगह कोकोपीट अगर आपके पास रखी है तो कोकोपीट का यूज़ कर सकते हैं। और अगर कोकोपीट भी नहीं है तो आप, आप एक काम कर सकते हैं, जो सूखी पत्तियाँ वगैरह आपके टेरेस से निकले या अगर आसपास कोई पेड़ वगैरह हो तो उसकी सूखी पत्तियों को धूप में सुखा दें तीन चार दिन। उसके बाद उसकी पत्तियों को क्रश कर लें, यानी कि उसका चूरा बना लें बहुत छोटा छोटा सा। आपने देखा होगा कि जो हमारी पत्तियों का चूरा होता है उसमें हमारे सीड्स वगैरह और वेजिटेबल्स बहुत ईजिली ग्रो हो जाती हैं। वो एक मीडिया का काम करता है। तो इस तरीके से आप मिट्टी की जगह पर पत्तियों का चूरा करके भी उसका यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपको ऊपर से चारों तरफ से फैला देना है। आपने यहाँ पे देखा मैंने बहुत कम मिट्टी यूज़ करी है, सिर्फ यहाँ पे तीन से चार इंच लेयर जो है मैंने मिट्टी की डाली है। और इस तरीके से यहाँ पे मैं लगाने जा रही हूँ करेले की एक सीडलिंग जो अभी मैंने फ़िलहाल तैयार करी है। इस टाइम अभी जैसे ही जून का मौसम आएगा, पंद्रह जून के बाद जब बारिशें होने लगेंगी तो आप बहुत सारी वेजिटेबल्स को ग्रो कर सकते हैं। तो चलिए आप ट्रांसप्लांट कर देते हैं इसके सीडलिंग को। तो इस तरीके से अगर आप प्लांट लगाना चाहें तो आप कम मिट्टी में बहुत सारी वेजिटेबल्स ग्रो कर सकते हैं और ये बहुत अच्छी ग्रो होती हैं, क्योंकि मैंने बहुत बार ग्रो करी है और बहुत बार आपसे शेयर भी करा है। तो इस तरीके से देखिए मैंने ये करेले की सीडलिंग इसमें ट्रांसप्लांट कर दी है।
तो इस तरीके से मैंने ये करेले की सीडलिंग इसमें ट्रांसप्लांट कर दी है। ट्रांसप्लांट करने का जो काम है आपको वो हमेशा शाम को करना है। शाम को करने से ये बेनिफिट होता है, जो हमारा नाइट का टाइम होता है पाँच छः घंटे का, वो प्लांट को मिल जाता है ताकि प्लांट स्टेबल हो जाते हैं और स्ट्रेस में कम जाते हैं। तो इस तरीके से आपको आपको ये काम हमेशा रात को ही करना है, यानी कि शाम के टाइम। और इस तरीके से अब मैंने इसमें पानी डाल दिया है। पानी आप कोशिश करें कि पत्तियों के ऊपर से डालें ताकि पत्तियों पे मॉइस्चर बना रहेगा। तो प्लांट को थोड़ा सा जब इतनी ज़्यादा हीट है तो मॉइस्चर मिलता रहेगा तो स्ट्रेस में कम जाएंगे। तो इस तरीके से आप कम मिट्टी में बहुत सारी वेजिटेबल्स ग्रो कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा, हार्डवर्क करते रहिए।